कक्षा बारह इतिहास की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। भारतीय इतिहास के कुछ विषय भाग दो, यात्रियों के नज़रिए से समाज के बारे में उनकी समझ लगभग दसवीं शताब्दी से सत्तरवीं शताब्दी तक। साथियों, NCERT इतिहास कक्षा बारह की दूसरी पुस्तक आज हम शुरू करने जा रहे हैं। उस पुस्तक का पहला जो पाठ है वह यात्रियों के नज़रिए से अध्याय है। इस अध्याय में भारत में आने वाले प्रमुख विदेशी यात्रियों का वर्णन है, साथ ही साथ उनके द्वारा रचित पुस्तकों का भी उल्लेख किया हुआ है। इन पुस्तकों के माध्यम से हमें प्रारंभ में भारत की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और भौगोलिक स्थिति समझने में बहुत मदद मिलती है। साथ ही साथ तात्कालिक समय में भारतीय परिप्रेक्ष्य में विश्व के संदर्भ में भारत की क्या स्थिति थी, इस पर भी हमारी समझ बढ़ती है। तो आइए विद्यार्थियों, मेरे साथ जुड़िए और आगे बढ़िए। आज का हम पहला जो यात्री है वह ले रहे हैं अलबिरूनी। अलबिरूनी विश्व इतिहास में एक महत्वपूर्ण यात्री के रूप में जाना जाता है, जिसने भारत को न केवल अपने पड़ोसी राज्यों की स्थिति के संदर्भ में वरन वैश्विक संदर्भ में पहचान दिलाई और भारत का परिचय अन्य विश्व के देशों के साथ भी कराया। आइए विद्यार्थियों, आगे बढ़ते हैं। आज हम शुरुआत करते हैं अलबिरूनी। अलबिरूनी का जन्म आधुनिक उज्बेकिस्तान में स्थित ख्वारिज्म में 15 सितंबर सन नौ सौ तिहत्तर ईस्वी में हुआ था। विद्यार्थियों, 15 सितंबर नौ सौ तिहत्तर यह वह दिन था जब इस महान यात्री का जन्म हुआ। आप यहाँ पर मानचित्र में देख सकते हैं कि ख्वारिज्म की स्थिति कहाँ है। वर्तमान में ख्वारिज्म उज्बेकिस्तान में स्थित है। आप मानचित्र में देख रहे हैं ख्वारिज्म से दक्षिण पूर्व की ओर गजनी नामक स्थान भी हमें दिखाई दे रहा है। आप इसको ध्यान से देखिए, अभी आगे हमको इसका उल्लेख आएगा और हमें समझने में मदद मिलेगी। तो विद्यार्थियों, ख्वारिज्म उस समय शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र था और अलबिरूनी ने उस समय की जो उपलब्ध शिक्षा थी, श्रेष्ठ उपलब्ध शिक्षा थी, वह प्राप्त की थी, सबसे अच्छी शिक्षा प्राप्त की थी। वह कई भाषाओं का ज्ञाता था। अलबिरूनी बहुत ही विद्वान व्यक्ति था, उसे बहुत सी भाषाओं का ज्ञान था, जिनमें मुख्य रूप से सीरियाई, फारसी, हिब्रू तथा संस्कृत शामिल है।
अलबिरूनी न केवल अपने क्षेत्र के सभी विद्वानों से परिचित था, वरन साथ ही साथ वह यूनान के दार्शनिकों से भी परिचित था। उनके दार्शनिक, यूनानी दार्शनिकों द्वारा रचित साहित्य उसने पढ़ा था। वह प्लेटो तथा अन्य यूनानी दार्शनिकों के कार्यों से पूर्ण रूप से परिचित था, जिन्हें उसने अरबी अनुवादों के माध्यम से पढ़ा था। यूनानी साहित्यकारों की पुस्तकें जिनका अरबी में पूर्व में अनुवाद किया गया था, वह पुस्तकें उसने पढ़ रखी थी। इस महान यात्री का निधन 13 दिसंबर सन 1048 ईस्वी में गजनी अफगानिस्तान में हुआ था। अभी हमने मानचित्र में गजनी देखा था, वहीं पर इसकी मृत्यु हुई थी। आइए विद्यार्थियों, अलबिरूनी के परिचय के बाद अब हम उसके कार्यों पर दृष्टिपात करते हैं, उसका जीवन कैसे आगे बढ़ा उस पर चर्चा करते हैं। जब 1017 ईस्वी में ख्वारिज्म पर आक्रमण के पश्चात गजनी का सुल्तान महमूद यहाँ पर उसने कब्जा कर लिया ख्वारिज्म पर, और यहाँ से वह सभी जो अच्छे विद्वान थे, जो महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे, उनको वो अपने साथ में ले गया, विद्वानों को ले गया, कवियों को अपने साथ में अपनी राजधानी गजनी ले गया। अलबिरूनी भी उनमें से एक था। जो विद्वान जितने भी वह अपने साथ ले गया उनमें से अलबिरूनी भी एक शामिल था। अलबिरूनी उस समय का एक विद्वान व्यक्तित्व था। हम अभी तक ये समझ गए हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में उसने बहुत अधिक शिक्षा प्राप्त की थी, उसे कई भाषाओं का ज्ञान था। अब देखिए आगे बढ़ते हैं। अलबिरूनी की विद्वत्ता से प्रभावित होकर महमूद गजनवी ने उसे अपना राज्य ज्योतिष नियुक्त कर दिया। जब वह गजनी अपने साथ ले गया तो उसने उसकी अलबरूनी की विद्वता से वो प्रभावित हुआ और उसे राज ज्योतिष बना दिया। अलबरूनी का जो मूल नाम है वह है अबू रेहान मुहम्मद, ये उसका मूल नाम है, लेकिन वह अलबरूनी के नाम से प्रसिद्ध हुआ, जिसका अर्थ होता है उस्ताद। अलबरूनी का शाब्दिक अर्थ है उस्ताद। इससे तात्पर्य है कि वह विद्वान था, उसकी विद्वता के चर्चे सभी तरफ थे। अलबरूनी ने गणित और खगोल विज्ञान अबू नस्र मंसूर से सीखी थी। उसके जो गुरु थे वो अबू नस्र मंसूर थे, जिनसे उसने गणित व खगोल शास्त्र सीखा था। तो इस प्रकार हम अलबरूनी का परिचय प्राप्त करते हैं और इस हमें ये बात समझ में आ रही है कि अलबरूनी अपने समय का एक विद्वान व्यक्ति था, हर क्षेत्र में उसको ज्ञान था, गणित व खगोल शास्त्र में भी उसकी पहुंच थी। अब हम इस बात का पता लगाते हैं कि अलबरूनी की भारत यात्रा किस प्रकार हुई, वो भारत में कैसे आया।
अलबरूनी सुल्तान महमूद गजनवी की सेना के साथ अफगानिस्तान और दक्षिण एशिया की यात्रा पर आया। जहाँ जहाँ गजनवी की सेनाएं गई वहाँ वहाँ वह भी साथ में था, अलबरूनी उसके साथ था। तो इस प्रकार अलबरूनी अफगानिस्तान और दक्षिण एशिया की ओर आया। वह जब भारत आया और भारत में वो कई वर्षों तक पंजाब राज्य में रहा। विद्यार्थियों, गजनवी की सेना के साथ अलबिरूनी भी भारत आता है और पंजाब राज्य में वह काफ़ी लंबे समय तक निवास करता है। भारत में रहकर उसने संस्कृत पढ़ी और साथ ही उसने हिंदू दर्शन और दूसरे शास्त्रों का भी गहराई से अध्ययन किया। अलबरूनी द्वारा यात्रा वृत्तांत लिखने के निम्न उद्देश्य हैं। अब हम यहाँ पर ये देखेंगे कि अलबरूनी ने जो यात्रा वृत्तांत लिखा है वो क्यों लिखा है, उसके कारण क्या थे, क्या उद्देश्य थे। मुख्य रूप से अलबिरूनी द्वारा जो यात्रा वृत्तांत लिखा गए हैं उसके दो कारण हैं। पहला, उन लोगों की सहायता करना जो हिंदुओं से धार्मिक विषय पर चर्चा करना चाहते थे। दूसरा, ऐसे लोगों के लिए सूचना संग्रह करना जो हिंदुओं के साथ संबंध होना चाहते थे। तो इस प्रकार ये दो मुख्य उद्देश्य हैं। पहला उद्देश्य यह वह समय था जब विद्वान लोग चर्चाओं के माध्यम से, एक दूसरे से बातचीत के माध्यम से ज्ञान का प्रचार प्रसार करते थे। तो वह विद्वान जो हिंदू से धार्मिक विषय पर चर्चा करना चाहते थे उनके लिए मार्गदर्शन का काम किया। साथ ही साथ भारत का विश्व में जो प्रचार प्रसार था वो एक समृद्ध देश के रूप में था, एक ज्ञान संकल्प, एक ज्ञान संपन्न देश के रूप में था। तो लोग हिंदुओं के साथ अपना संबंध बनाना चाहते थे, उनके लिए भी पथ प्रदर्शक के रूप में अलबिरूनी ने यात्रा वृत्तांत लिखे हैं। साथियों, अलबिरूनी एक विद्वान था। उसने लगभग 146 किताबें लिखी है। इन 146 किताबों में से 35 किताबें खगोल शास्त्र पर, 23 किताबें ज्योतिष शास्त्र की और 15 किताबें गणित पर, साथ ही 16 साहित्यिक तथा अन्य विषयों पर भी उसने बहुत से ग्रंथ लिखे हैं। इससे पता चलता है कि अलबिरूनी एक विद्वान था। वह सिर्फ एक क्षेत्र तक ही सीमित नहीं था। गणित में, ज्योतिष में, खगोल शास्त्र में, वह वैज्ञानिक क्षेत्र में, चिकित्सा क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में, प्रत्येक क्षेत्र में उसका दखल था। इस प्रकार उसने सभी क्षेत्रों पर अलग-अलग प्रकार की पुस्तकें लिखी है। इन्हीं में से एक पुस्तक है जिसका नाम है किताब-उल-हिन्द। विद्यार्थियों, किताब-उल-हिंद पुस्तक के माध्यम से तात्कालिक भारतीय इतिहास के संदर्भ में हमें जानकारी मिलती है। जैसा कि हमने पूर्व में पढ़ा था, अलबरूनी गजनवी के साथ भारत आया और पंजाब प्रांत में निवास उसने किया। यहीं पर उसने संस्कृत का अध्ययन भी किया। इसी दौरान अलबिरूनी ने अपनी पैनी नज़र से भारतीय तात्कालिक इतिहास के ऊपर एक पुस्तक लिखी, जिस पुस्तक का नाम है किताब-उल-हिन्द। यह पुस्तक अन्य नाम से भी जानी जाती है, जिसे हम कहते हैं तहकीक हिंद। दोनों ही एक ही पुस्तक का नाम है और यह पुस्तक मुख्य रूप से अरबी भाषा में लिखी गई है। इसकी जो भाषा है वह सरल है, स्पष्ट है। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जिसमें धर्म, दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, रीति रिवाजों तथा प्रथाओं, साथ ही साथ सामाजिक जीवन, भारतोल तथा मापन विधियों, मूर्तिकला, कानून, मापतंत्र विज्ञान आदि विषयों का गूढ़ विवेचन किया गया है। अलबरूनी ने भारत में रहकर भारतीय सामाजिक जीवन को बहुत बारीकी से देखा, यहाँ की परंपराओं का अध्ययन किया, यहाँ के रीति रिवाजों का उसने अध्ययन किया। तत्पश्चात इन सभी बिंदुओं को अपनी पुस्तक में समेटने का प्रयास किया और यह एक महान ग्रंथ हमारे सामने उपलब्ध हुआ। इसी ग्रंथ की वजह से तात्कालिक भारतीय इतिहास की हमें जानकारी होती है। यह पुस्तक लगभग 80 अध्यायों में विभाजित है। पुस्तक में 80 अध्याय हैं और एक मुख्य विशेषता यह है कि प्रत्येक अध्याय की शुरुआत एक विशिष्ट शैली में होती है। अलबरूनी ने प्रत्येक अध्याय की शुरुआत विशिष्ट शैली में की है, जिसमें आरंभ में एक प्रश्न होता था। जो अध्याय की शुरुआत वो प्रश्न के माध्यम से की है। तत्पश्चात संस्कृतिवादी परंपराओं पर आधारित वर्णन, उस समय तात्कालिक भारत में जो परंपराएं चल रही थी उन परंपराओं का उसने वर्णन किया और अंत में अन्य संस्कृतियों के साथ तुलना की है। अलबरूनी ने भारतीय संस्कृतियों का वर्णन किया, साथ के साथ अन्य देशों में, अन्य समाजों में जो संस्कृतियां प्रचलित थी उनके साथ उनकी तुलना करिए। इस प्रकार तुलनात्मक रूप से भारतीय इतिहास का विवेचन हमें किताब-उल-हिंद ग्रंथ में मिल जाता है। अलबरूनी ने अपनी जो कृतियाँ हैं वह मुख्य रूप से उपमहाद्वीप के सीमांत क्षेत्रों में रहने वाले लोगों के लिए लिखी थी। हमने पूर्व में अध्ययन किया था कि वह गजनवी के साथ आया और पंजाब प्रांत में उसने निवास किया। वहाँ के लोगों का रहन सहन उसने देखा, समझा, उन्हीं को दृष्टिकोण में रखते हुए उसने इस पुस्तक की रचना की है। वह संस्कृत, पाली तथा प्राकृत ग्रंथों के अरबी भाषा में अनुवादों तथा रूपांतरणों से परिचित था। उसने पूर्व में भारतीय साहित्य जो कि अरबी भाषा में रूपांतरित हो चुका था उसका पूर्ण रूप से अध्ययन किया था।
सबसे महत्वपूर्ण तथ्य यह है कि अलबरूनी का दृष्टिकोण आलोचनात्मक था। उसने भारतीय परंपराओं, रीति रिवाजों, व्यवहारों, दर्शन, धर्म सभी का अध्ययन किया, लेकिन उसका दृष्टिकोण आलोचनात्मक रहा। उसने हमेशा सुधार की दृष्टि से इन्हें देखा है। इस पुस्तक में अनेक प्राचीन दंत कथाओं के साथ साथ खगोल विज्ञान तथा चिकित्सा विज्ञान से संबंधित विवरण भी हमें प्राप्त होते हैं। समकालीन भारतीय इतिहास को जानने हेतु किताब-उल-हिंद एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इस ग्रंथ के मदद से हम ग्यारहवीं शताब्दी के भारतीय इतिहास का अध्ययन कर सकते हैं। उस समय के समाज की स्थिति का हम अवलोकन कर सकते हैं। साथियों, अब हम अलबरूनी के अनुसार भारत में जाति व्यवस्था का अध्ययन करेंगे। अलबरूनी ने अपनी पुस्तक किताबुल हिंद में भारतीय जाति व्यवस्था का उल्लेख किया है। साथ ही समझाने का प्रयास भी किया है कि भारत में जिस प्रकार से जाति प्रथा थी, उसी प्रकार से उस समय में अन्य समाजों में, अन्य देशों में भी वर्ण विभाजन था। वह विभाजन किस प्रकार से था, आइए देखते हैं। भारत में जाति व्यवस्था अलबिरूनी के अनुसार सामाजिक वर्ग। अलबिरूनी ने भारतीय जाति व्यवस्था का विस्तृत वर्णन किया है। उसने अन्य समाजों तथा समुदायों के प्रतिरूपों के आधार पर भारतीय जाति व्यवस्था को समझाने का प्रयास किया। उसने लिखा कि प्राचीन फारस में चार वर्ग थे। यहाँ पर अलबिरूनी फारस में जो सामाजिक व्यवस्था थी उसका वर्णन करता है और भारतीय वर्ण व्यवस्था के साथ साम्यता बिठाने का प्रयास करता है। उसके अनुसार फारस में चार वर्ग थे। पहला घुड़सवार तथा शासक वर्ग, दूसरा भिक्षु तथा आनुष्ठानिक पुरोहित वर्ग, तीसरा खगोल शास्त्री, चिकित्सक एवं विभिन्न वैज्ञानिक वर्ग और चौथा वर्ग था कृषक तथा शिल्पकार। इस प्रकार से फारस में चार वर्ग थे। अलबिरूनी यह बताना चाहता था कि सामाजिक वर्ग मात्र भारत में ही नहीं है, इस प्रकार के वर्ग अन्य देशों में भी हैं, जैसे कि फारस में थे। उसने यह भी बताया कि इस्लाम में सभी लोगों को समान माना जाता था, किसी प्रकार का लोगों में विभेद नहीं था तथा उनमें असमानताएं सिर्फ धार्मिक क्रियाकलापों के आधार पर ही मानी जाती थी। इस प्रकार अलबरूनी बताने का प्रयास करता है कि मुसलमान समाजों में सभी लोगों को समान माना जाता था, सिर्फ धार्मिक क्रियाकलाप के आधार पर उनमें विभिन्नताएं थी। अब हम भारत में किस प्रकार से वर्ण व्यवस्था थी जिसका उल्लेख अलबिरूनी ने अपनी पुस्तक में किया है, देखते हैं। अलबिरूनी के अनुसार भारत में निम्न वर्ग थे। पहला ब्राह्मण अथवा पुरोहित वर्ग।
वर्ण व्यवस्था के ऊपर जाने से पहले हम एक तथ्य पर दृष्टिकोण डालेंगे। अलबिरूनी ने भारतीय साहित्य का बहुत गहनता से अध्ययन किया था। उसने संस्कृत साहित्य, पुराणों में वर्णित साहित्य और सभी प्रकार के अध्ययन के पश्चात उसने निष्कर्ष निकाला था कि भारत में भी वर्ण व्यवस्था प्रचलित है और चार प्रकार के वर्ण हैं। उद्धरण के माध्यम से भी उसने बताने का प्रयास किया है। पहला वर्ण था ब्राह्मण अथवा पुरोहित वर्ण। ब्राह्मण वर्ण व्यवस्था में सर्वोच्च स्तर पर थे। विभिन्न हिंदू ग्रंथों के अनुसार ब्राह्मणों की उत्पत्ति ब्रह्मा के मुख से हुई है, ऐसा अलबिरूनी बताता है। दूसरा वर्ण क्षत्रिय। हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार क्षत्रिय ब्रह्मा के कंधे व बाजुए से उत्पन्न हुए थे, जो कि ब्राह्मणों से द्वितीय अवस्था में थे। ब्राह्मणों के उपरांत इनका स्थान दूसरा था। तीसरा वैश्य। वैश्यों की उत्पत्ति ब्रह्मा की जंघाओं से हुई है, ऐसा ब्राह्मण ग्रंथों में लिखा हुआ था। तात्कालिक ग्रंथों में इस प्रकार का वर्णन था, जो कि अलबरूनी ने अध्ययन किया और अपनी पुस्तक में लिखा है तथा वर्ण व्यवस्था में इनका स्थान तृतीय है। चौथा वर्ण शूद्र वर्ण। शूद्रों का जन्म ब्रह्मा के चरणों से हुआ है तथा इनका शूद्रों का जो कार्य है वह तीनों वर्णों की सेवा करना है। यह उल्लेख हमें अलबरूनी की पुस्तक में मिलता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि ब्राह्मणवादी संस्कृत ग्रंथों पर आधारित अलबरूनी का वर्णन है। अलबिरूनी का वर्णन संस्कृत ग्रंथों से प्रभावित था। वास्तविक जीवन में इस प्रकार की जटिलता या कठोरता नहीं थी। साथियों, हमने पूर्व में बात की थी कि अलबरूनी का दृष्टिकोण आलोचनात्मक था। भारतीय वर्ण व्यवस्था में अपवित्रता इस प्रकार विद्यमान थी कि वह समाज में एक बुराई की तरह दिखती थी। अलबरूनी ने इस अपवित्रता का अस्वीकृत किया, इसकी मान्यता को मना किया। अलबरूनी ने भारत में अपवित्रता की मान्यता को अस्वीकृत करते हुए यद्यपि अलबरूनी ने अपवित्रता की मान्यता को स्वीकृत किया, लेकिन साथ ही साथ वह ब्राह्मणवादी व्यवस्था में भी विश्वास करता था। जैसा कि अभी हमने पढ़ा था कि अलबरूनी ने भारतीय वर्ण व्यवस्था के चार भाग बताए, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य व शूद्र, और ये ब्राह्मणवादी व्यवस्था के अनुकूल था।
उसने लिखा है कि प्रत्येक वस्तु जो अपवित्र हो जाती है, यदि अपनी खोई हुई पवित्रता को पाने का प्रयास करे तो वह सफल हो सकती है। यहाँ पर वह एक उदाहरण देता है। उदाहरण में वो कहता है कि जिस प्रकार सूर्य हवा को स्वच्छ करता है तथा समुद्र में नमक पानी को गंदा होने से बचाता है। विद्यार्थियों, दार्शनिक बात है, समझने का प्रयास कीजिएगा। पुनः बोलता हूँ, अलबरूनी कहता है कि जिस प्रकार सूर्य हवा को स्वच्छ करता है तथा समुद्र में नमक पानी को गंदा होने से बचाता है, अलबरूनी के अनुसार यदि ऐसा नहीं होता तो पृथ्वी पर जीवन बहुत कठिन हो जाता, जीवन असंभव हो जाता। कहने का तात्पर्य यह है, सूर्य के माध्यम से वातावरण स्वच्छ रहता है, समुद्र इतना अथाह विशाल है, उसमें तरह तरह की गंदगी नदियों के माध्यम से या मानवीय कार्यों के माध्यम से शामिल हो जाती है, लेकिन उसके उपरांत भी उसमें जो खारापन होता है, उसमें जो नमक होता है, उससे वह धीरे धीरे पुनः साफ हो जाता है। उसी प्रकार से यह पृथ्वी निरंतर चल रही है। अगर यह पृथ्वी इस तरह से स्वच्छ नहीं रह पाती तो शायद हमारा जीवन असंभव हो जाता। उसी प्रकार से हिंदू धर्म में विद्यमान अपवित्रता का सिद्धांत भी मनुष्य द्वारा अपने प्रयास से समाप्त किया जा सकता है। अपवित्र हुई वस्तु भी पुनः पवित्र हो सकती है, ऐसा अलबरूनी का विचार था। उसके अनुसार जाति व्यवस्था में सम्मिलित अपवित्रता की अवधारणा प्रकृति के नियमों के विरुद्ध है। जिस प्रकार से रूढ़िवादी व्यवस्था भारतीय वर्ण व्यवस्था में शामिल थी, वह उसका विरोध करता है। विद्यार्थियों, अब हम यह अध्ययन करेंगे कि अलबरूनी ने जब भारतीय व्यवस्था का अध्ययन किया, समाजों का अध्ययन किया, तो उसे क्या समस्या आई। वह अपना जो ग्रंथ तैयार कर रहा था उसको लिखते वक्त उसने मुख्य रूप से क्या कठिनाइयाँ महसूस की, आइए देखते हैं। अलबरूनी को भारत का यात्रा वृत्तांत लिखने में मुख्य रूप से निम्न कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। ये मुख्य रूप से तीन कठिनाइयाँ हैं। पहली कठिनाई जो कि भाषा की थी। हम ये जानते हैं कि अलबरूनी विदेशी यात्री था, मुसलमान धर्म से संबंधित था, वह एक विद्वान था। यद्यपि उसने बहुत सी भाषाओं पर अपनी पकड़ बना रखी थी, तथापि जब वह भारत में आया तो यहाँ की व्यवस्था देखकर, यहाँ के लोगों का आचार विचार देखकर उसको भाषा की कठिनाई महसूस हुई। वह यहाँ पर रहकर उसने संस्कृत भाषा सीखी। तदुपरांत उसने विभिन्न पुराणों, साहित्यों और ब्राह्मण ग्रंथों का अध्ययन किया।
पहली कठिनाई भाषा थी। उसके अनुसार संस्कृत अरबी और फारसी से इतनी भिन्न थी कि विचारों और सिद्धांतों को एक भाषा से दूसरी भाषा में अनुवाद करना बहुत कठिन था। यहाँ वह संस्कृत भाषा की क्लिष्टता पर प्रकाश डालता है, साथ ही साथ अनुवाद की कठिनाई पर भी प्रकाश डालता है। तो पहली कठिनाई भाषा संबंधी कठिनाई थी। दूसरी कठिनाई के ऊपर वह प्रकाश डालता है कि दूसरी कठिनाई धार्मिक अवस्था और प्रथाओं में भिन्नता थी। जिस वातावरण से अलबरूनी आया था, वहाँ की धार्मिक प्रथाएं, वहाँ के रीति रिवाज और भारतीय समाज की धार्मिक अवस्था और प्रथाओं में बहुत अंतर था। इस अंतर की वजह से दोनों में तुलनात्मक रूप से समझ बिठाना बहुत कठिन था। उन्हें समझने के लिए वेदों, पुराणों और ब्राह्मण साहित्य का सहारा लेना आवश्यक था। इसी वजह से अलबरूनी ने इन सभी साहित्यों का अध्ययन किया है। तीसरा महत्वपूर्ण कठिनाई उसके अनुसार भारतीयों का जातीय अभिमान था। इन्हीं तीन कठिनाइयों पर मुख्य रूप से अलबरूनी प्रकाश डालता है। पुनः शीघ्र एक नए यात्री के नजरिए को लेकर आएंगे और इस अध्याय को आगे बढ़ाएंगे। तब तक निरंतर अध्ययन करते रहिए, मेरे साथ जुड़े रहिए।